नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Indian fact Baba पर। और आज की वीडियो में हम जानेंगे 400 साल तक बर्फ में दबे रहे केदारनाथ धाम के 10 रहस्य। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भारतीय राज्य उत्तराखंड में गिरिराज हिमालय की केदार नामक चोटी पर स्थित देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक सर्वोच्च केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग का मंदिर। इस संपूर्ण क्षेत्र को केदारनाथ धाम के नाम से जाना जाता है। यह स्थान छोटा चार धाम में से एक है। केदारनाथ धाम और मंदिर के संबंध में कई कथाएँ जुड़ी हुई है। आओ जानते हैं इस संबंध में दस रहस्यमय जानकारी। नंबर एक पर आता है शिवलिंग की उत्पत्ति का रहस्य। पुराण कथा के अनुसार हिमालय के केदार श्रृंग पर भगवान विष्णु के अवतार महातपस्वी नर और नारायण ऋषि तपस्या करते थे। उनकी आराधना से प्रसन्न होकर भगवान शंकर प्रकट हुए और उनके प्रार्थना अनुसार ज्योतिर्लिंग के रूप में सदा वहाँ वास करने का वरदान दे दिया। यह स्थल केदारनाथ पर्वतराज हिमालय के केदार नामक श्रृंग पर अवस्थित है। केदार घाटी में दो पहाड़ है, नर और नारायण पर्वत। विष्णु के चौबीस अवतारों में से एक नर और नारायण ऋषि की यह तपोभूमि है। दूसरी ओर बद्रीनाथ धाम में जहाँ भगवान विष्णु विश्राम करते हैं, कहते हैं कि सतयुग में बद्रीनाथ धाम की तपस्या और स्थापना नारायण ने की थी। इस आशय को शिव पुराण के कोटि रुद्र संहिता में भी व्यक्त किया गया है। नंबर दो पर आता है पांडव कथा। कहा जाता है जब पांडवों को स्वर्ग प्रयाण के समय शिवजी ने भैंस के रूप में दर्शन दिए थे तो जब बाद में वो धरती में समा गए थे, लेकिन पूर्णतः समाने से पूर्व भीम ने उनकी पूंछ पकड़ ली थी। जिस स्थान पर भीम ने इस कार्य को किया था उसे वर्तमान में केदारनाथ धाम के नाम से जाना जाता है, एवं जिस स्थान पर उनका मुख धरती से बाहर आया उसे पशुपतिनाथ कहा जाता है, जो कि नेपाल में स्थित है। पुराणों में पंचकेदार की कथा नाम से इस कथा का विस्तार से उल्लेख भी मिलता है। नंबर तीन पर आता है केदारनाथ और पशुपतिनाथ मिलकर पूर्ण शिवलिंग कैसे बनते हैं, इसकी कहानी। केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। इसे अर्ध ज्योतिर्लिंग भी कहते हैं। नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर को मिलाकर यह पूर्ण होता है। यहाँ स्थित स्वयंभू शिवलिंग अति प्राचीन है। यहाँ के मंदिर का निर्माण जन्मेजय ने कराया था और जीर्णोद्धार आदि शंकराचार्य जी ने कराया था। नंबर चार पर आता है एक रेखा पर बने हैं केदारनाथ और रामेश्वरम मंदिर। केदारनाथ मंदिर को रामेश्वरम मंदिर की सीध में बना हुआ माना जाता है। उक्त दोनों मंदिरों के बीच में कालेश्वर मंदिर तेलंगाना, श्री कालाहस्ती मंदिर आंध्रा, एकम्बरेश्वर मंदिर तमिलनाडु, अरुणाचल मंदिर तमिलनाडु, तिलई नटराज मंदिर चिदम्बरम और रामेश्वरम तमिलनाडु आता है। ये शिवलिंग पंचभूतों का प्रतिनिधित्व करते हैं। नंबर पाँच पर आता है 400 वर्ष तक बर्फ में दबा रहा ये मंदिर, उसकी कहानी। वर्तमान में स्थित केदारेश्वर मंदिर के पीछे सर्वप्रथम पांडवों ने मंदिर बनवाया था।
लेकिन वक्त के थपेड़ों की मार के चलते यह मंदिर लुप्त हुआ था। बाद में आठवीं शताब्दी में आदि शंकराचार्य जी ने एक नए मंदिर का निर्माण कराया, जो 400 वर्ष तक बर्फ में दबा रहा। तब इस मंदिर का निर्माण 508 ईस्वी पूर्व जन्मे और चार सौ छिहत्तर साल ईस्वी पूर्व देहत्याग के आदि शंकराचार्य जी ने करवाया था। इस मंदिर के पीछे ही उनकी समाधि भी बनी हुई है। इसका गर्भगृह अपेक्षाकृत प्राचीन है, जिसे अस्सीवीं शताब्दी के लगभग का माना जाता है। पहले दसवीं सदी में मामला के राजा भोज द्वारा और फिर तेरहवीं शताब्दी में मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया था। 400 सालों तक कैसे बर्फ में दबा रहा केदारनाथ का मंदिर और जब बर्फ से निकला तो पूर्णतः सुरक्षित था। देहरादून के वाडिया इंस्टीट्यूट के हिमालयन जियोलॉजिकल वैज्ञानिक विजय जोशी के अनुसार तेरहवीं सदी से सत्रहवीं शताब्दी तक यानी 400 साल तक एक छोटा हिमयुग आया था, जिसमें हिमालय का एक बड़ा क्षेत्र बर्फ के अंदर बन दबा गया था। उसमें यह मंदिर क्षेत्र भी था। वैज्ञानिकों के अनुसार मंदिर की दीवार और पत्थरों पर आज भी उसके निशान देखे जा सकते हैं। दरअसल केदारनाथ का यह इलाका चोराबारी ग्लेशियर का एक हिस्सा है। वैज्ञानिकों का कहना है कि ग्लेशियरों के लगातार पिघलते रहने और चट्टानों के खिसकते रहने से इस तरह का जल प्रलय या अन्य प्राकृतिक आपदाएं आगे भी जारी रहेंगी। नंबर छः पर आता है, छः माह तक नहीं बुझता है केदारनाथ मंदिर के अंदर का दीपक। दीपावली महापर्व के दूसरे दिन के दिन शीत ऋतु में मंदिर के द्वार बंद कर दिए जाते हैं। छः माह तक मंदिर के अंदर दीपक जलता रहता है। पुरोहित ससमान पट बंद कर भगवान के विग्रह एवं दंडी को छः माह तक पहाड़ के नीचे उखीमठ में ले जाते हैं। छः माह बाद मई माह में केदारनाथ के कपाल खुलते हैं, तब उत्तराखंड की यात्रा आरंभ होती है। छः माह मंदिर और उसके आसपास कोई नहीं रहता, लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि छः माह तक दीपक भी जलता रहता है और निरंतर पूजा भी होती रहती है। कपाट खुलने के बाद यह भी आश्चर्य का विषय है कि वैसी की वैसी ही साफ सफाई वहाँ मिलती है जैसे कि छोड़ कर गए थे। नंबर सात पर आता है, लुप्त हो जाएगा एक दिन केदारनाथ। पुराणों की भविष्यवाणी के अनुसार इस समूचे क्षेत्र के तीर्थ लुप्त हो जाएंगे। माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, बद्रीनाथ का मार्ग पूरी तरह बंद हो जाएगा और भक्त बद्रीनाथ के दर्शन नहीं कर पाएंगे। पुराणों के अनुसार वर्तमान बद्रीनाथ धाम और केदारेश्वर धाम लुप्त हो जाएंगे और वर्षों बाद भविष्य में भविष्य बद्री नामक एक नए तीर्थ का उद्गम होगा। नंबर आठ पर आती है, तूफान और बाढ़ में बहती रहता है फिर भी रहता है सुरक्षित। 16 जून 2013 की रात प्रकृति ने कहर बरपाया था। उस दिन को हम में से कोई भी नहीं भूल सकता। जल प्रलय से कई बड़ी बड़ी और मजबूत इमारतें ताश के पत्तों की तरह ढहकर पानी में बह गई, लेकिन केदारनाथ के मंदिर का कुछ नहीं बिगाड़ पाई। आश्चर्य तो तब हुआ जब पीछे पहाड़ी से पानी के बहाव में लुढ़कती हुई विशालकाय चट्टान आई और अचानक वह मंदिर के पीछे ही रुक गई। उस चट्टान के रुकने से बाढ़ का जल दो भागों में विभक्त हो गया और मंदिर कहीं ज़्यादा सुरक्षित हो गया। इस प्रलय में लगभग दस हज़ार लोगों की मौत हो गई थी।
नंबर नौ पर आता है, कैसे बना होगा यह मंदिर, अभी भी रहस्य है बरकरार। यह मंदिर कटवा पत्थरों के भूरे रंग के विशाल और मजबूत शिलाखंडों को जोड़कर बनाया गया है। छः फुट ऊंचे चबूतरे पर खड़े, पचासी फुट ऊंचे, एक सौ सतासी फुट लंबे और अस्सी फुट चौड़े मंदिर की दीवारें बारह फुट मोटी है। यह आश्चर्य ही है कि इतने भारी पत्थरों को इतनी ऊंचाई पर लाकर व तराश कर कैसे मंदिर की शक्ल दी गई होगी। खासकर यह विशालकाय छत कैसे खंभों पर रखी गई होगी। पत्थरों को एक दूसरे में जोड़ने के लिए इंटरलॉकिंग तकनीक का इस्तेमाल भी किया गया है। नंबर दस पर आता है, निरंतर बदलती रहती है यहाँ की प्रकृति। केदारनाथ धाम के एक तरफ करीब बाईस हज़ार फुट ऊंचा केदार, दूसरी तरफ इक्कीस हज़ार छः सौ फुट ऊंचा खर्च कुंड और तीसरी तरफ बाईस हज़ार सात सौ फुट ऊंचा भरत कुंड का पहाड़। न सिर्फ तीन पहाड़ बल्कि पांच नदियों का संगम भी यहाँ होता है, जैसे कि मंदाकिनी, मधुगंगा, क्षीरगंगा, सरस्वती और स्वर्णगौरी। इन नदियों में अलकनंदा की सहायक मंदाकिनी आज भी मौजूद है। इसी के किनारे है केदारेश्वर धाम। यहाँ सर्दियों में भारी बर्फ और बारिश में ज़बरदस्त पानी रहता है। यहाँ कब बादल फट जाए और कब बाढ़ आ जाए कोई नहीं बता सकता। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो या हमारी वीडियो में से कुछ भी पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल पर बने रहें।